भारत में किसान आंदोलन का समर्थन करने वाली कनाडा की ट्रूडो सरकार को अब भारत के आंतरिक मामलों में बोलने का परिणाम मिलना शुरू हो गया है। पहले विदेश मंत्री जयशंकर ने कनाडा के नेतृत्व वाली ministerial coordination group of Covid 19 MCGC के वर्चुअल बैठक में भाग लेने से मना कर दिया और भारत ने कनाडा से दोनों देशों के बीच शीर्ष राजनयिकों की बैठक को स्थगित करने के लिए कहा है। रिपोर्ट के अनुसार दोनों देशों के बीच 15 दिसंबर को विदेश सचिव स्तर की बैठक होने वाली थी, लेकिन अब भारत ने कनाडा के साथ बैठक करने से साफ़ मना करते हुए इसे पोस्टपोन कर दिया है। इसके साथ ही भारत ने कहा है कि ये तारीख भारत के अनुकूल नहीं है। भारत का ये कदम दोनों देशों की बिगड़ती राजनयिक संबंधों की ओर इशारा है कि भारत कनाडा द्वारा अपने आंतरिक मामलों में किसी भी तरह की दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं करेगा। भारत के कदम से अब यह भी स्पष्ट हुआ है कि अब अगर कनाडा ने किसी प्रकार से भारत विरोधी तत्वों का समर्थन किया तो उसके साथ व्यापारिक संबंधों को तोड़ने से भी पीछे नहीं हटा जाएगा। इससे पहले विदेश मंत्री जयशंकर ने इसी महीने कनाडा के विदेश मंत्री फ्रांकोइस फिलिप की अगुवाई में ministerial coordination group of Covid 19 MCGC की वर्चुअल बैठक में भाग लेने से भी मना कर दिया था। यही नहीं, भारत ने नई दिल्ली में कनाडाई राजदूत नादिर पटेल को विदेश मंत्रालय की ओर से समन भी किया था। और एक बड़ा डीमार्श जारी करते हुए भारत ने कहा था कि पीएम जस्टिन ट्रूडो द्वारा की गई इस तरह की टिप्पणी से दोनों देशों के संबंधों पर हानिकारक प्रभाव पड़ सकता है। भारत के विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा था कि भारतीय किसानों से संबंधित मुद्दों पर कनाडा के प्रधानमंत्री, कुछ कैबिनेट मंत्रियों और सांसदों द्वारा टिप्पणी हमारे आंतरिक मामलों में एक हस्तक्षेप है, जो पूरी तरीके से अस्वीकार्य है। अब अगर कनाडा के प्रधानमंत्री ने सीख नहीं ली और इसी तरह से आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करते रहे और खालिस्तानियों का समर्थन करते रहे तो भारत कनाडा के साथ व्यापारिक संबंधों को भी तोड़ने के लिए मजबूर हो सकता है, जो कि कनाडा पर ही भारी पड़ेगा। भारत के कनाडा से काफ़ी गहरे व्यापारिक संबंध हैं और वह कनाडा से कई चीज़ों का आयात करता है, जैसे कि औद्योगिक केमिकल, न्यूज़ प्रिंट, मटर, तांबा, एस्बेस्टस वुड पल्प इत्यादि। अब यदि भारत चाहे तो इन सब पर इंपोर्ट ड्यूटी को काफ़ी हद तक बढ़ा सकता है, जिससे न सिर्फ़ कनाडा को आर्थिक तौर पर नुकसान होगा, बल्कि इसके राजनीतिक परिणाम भी भुगतने पड़ेंगे। लेकिन ये कैसे होगा? दरअसल कनाडा में इस समय ट्रूडो की लिबरल पार्टी है, जो खालिस्तान समर्थक जगमीत सिंह के न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ गठबंधन सरकार चला रहे हैं। अगर भारत के साथ कनाडा के रिश्ते खराब हुए तो कंजर्वेटिव पार्टी के पास ट्रूडो की धुलाई करने का एक सुनहरा अवसर होगा और इस खिचड़ी सरकार को गिरने में भी अधिक समय नहीं लगेगा। ट्रूडो सरकार द्वारा कनाडा में खालिस्तानियों को समर्थन देने के कारण मोदी सरकार अब प्रखर हो चुकी है, चाहे वो विदेश नीति हो या कनाडा का बहिष्कार करना हो। द्विपक्षीय संबंध तो बिगड़ ही चुके हैं। अब अगर भारत ने व्यापारिक बहिष्कार के साथ अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर पाकिस्तान की तरह डिप्लोमेटिक बहिष्कार भी शुरू कर दिया तो कनाडा के लिए मुश्किल खड़ी हो जाएगी।